इस वीडियो में TATA STEEL share biggest news एवं dividend न्यूज कवर कर रहा हूं, किंतु छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए प्लीज़। TATA STEEL यूके में पोर्ट टेलबोट वर्कर्स के लिए कंपनी का बड़ा ऐलान, जानिए पूरी डिटेल। कंपनी ने यूके में अपने ट्रांजिशन प्लान के हिस्से के रूप में प्रभावित होने वाले वर्कर के लगभग 130 मिलियन पाउंड के अतिरिक्त वित्तीय सहायता पैकेज का प्रस्ताव दिया है। TATA STEEL के सीएफओ कौशिक चटर्जी का कहना है कि कंपनी यूके में अपने ट्रांजिशन प्लान के हिस्से के रूप में प्रभावित होने वाले वर्कर के लगभग 130 मिलियन पाउंड के अतिरिक्त वित्तीय सहायता पैकेज का प्रस्ताव दिया है। कार्बन उत्सर्जन को कम करने और एनर्जी कॉस्ट बचाने के लिए कंपनी ने TATA STEEL यूके के लिए एक डी कार्बोनाइजेशन प्लान का ड्राफ्ट तैयार किया है, जिसमें कम उत्सर्जन टेक्नोलॉजी के साथ नई प्लांट मशीनरी स्थापित करना शामिल है। पीटीआई के अनुसार कंपनी 2024 में चरणबद्ध तरीके से उच्च उत्सर्जन वाले ब्लास्ट फर्नेस और कोक ओवन दोनों को बंद कर देगी और यूके सरकार से 500 मिलियन पाउंड के समर्थन के साथ लगभग 1.25 बिलियन पाउंड की लागत से electric arc furnace EAF waste steel बनाने में शिफ्ट हो जाएगी। 130 मिलियन पाउंड का वादा। सीएफओ ने कहा कि TATA STEEL ने प्रभावित कर्मचारियों के लिए कॉम्प्रहेंसिव सपोर्ट पैकेज के लिए 130 मिलियन पाउंड से अधिक का वादा किया है। उन्होंने कहा कि यह यूके और वेल्स सरकार के साथ कंपनी द्वारा स्थापित ट्रांजिशन बोर्ड के लिए 100 मिलियन पाउंड की फंडिंग के अतिरिक्त है, जिसमें कंपनी ने 20 मिलियन जीबीपी का योगदान दिया है। TATA STEEL के सीईओ और एमडी टीवी नरेंद्रन ने कहा, हमने इस बिजनेस को सपोर्ट देने के लिए पिछले पंद्रह सालों में बहुत मेहनत की है, लेकिन मुझे लगता है कि हम एक ऐसे फेज पर पहुंच गए हैं जहां जैसा हमने किया था उसे जारी रखना अब कोई विकल्प नहीं। यह हमारे कर्मचारियों के लिए एक कठिन स्थिति है। का TATA STEEL dividend न्यूज की बात करें तो कंपनी साल में एक ही बार dividend देती है और वो फाइनल dividend जून के महीने में देती है। तो जून के महीने में फिर से कंपनी फाइनल dividend देता हुआ नजर आएगा। तब तक के लिए कोई dividend आने की चांस कम।